हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। वेलकम करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल polytechnic लिब्रे लर्निंग में। आज आपके लिए जो वैकेंसी से रिलेटेड जो आपका जॉब अलर्ट है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि IOCL, जो कि एक बहुत बड़ी महारत्न कंपनीज में आती है, आप जानते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है। तो उसमें आपके लिए जो हमारे पॉलीटेक्निक के छात्र हैं, तीन साल जिन्होंने डिप्लोमा किया है, उनके लिए technician अपरेंटिस के नाम पर वैकेंसी आई है। तो उसमें आपको अप्रेंटिसशिप के लिए जो भी इच्छुक छात्र छात्राएं हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, उसकी कुछ प्रमुख बातें मैं आपको बता देता हूँ। एक तो स्टार्ट डेट एप्लीकेशन की ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपका भरा जाएगा, पाँच अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है और जो आपकी लास्ट डेट है वो पच्चीस अक्टूबर है। तो लास्ट डेट ज़रूर ध्यान रखिएगा, समय आपके पास बहुत कम है। पच्चीस अक्टूबर के पहले पहले ही उसको आप ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिए। अब हम बात कर लेते हैं, हम मुख्य मुख्य बातों की ए, मैं आपसे डिस्कशन करूंगा। जैसे जो टोटल जो आपकी वैकेंसीज हैं वो फोर सिक्सटी नाइन अप्रेंटिस के लिए इस समय निकला हुआ है। तो ये सारे आपका किन किन स्टेट्स में है, किन किन की कितनी वैकेंसी है, ये सारा आपको दिया है। इसको मैं अपने जो टेलीग्राम चैनल है पॉलीटेक्निक लिब्रे लर्निंग, उसमें मैं शेयर कर दूंगा, तो उसमें आप देख लीजिएगा, अच्छे से इसको इत्मीनान से पढ़ लीजिएगा। हम अभी जो बात करेंगे, जो मेन मेन बातें हैं, जो मुख्य, उस पर हम बात करेंगे। तो ये जो आपके अप्रेंटिस के लिए जो वैकेंसी आई है, ये पाइपलाइन जो सेक्टर है इंडियन ऑयल का, उसके लिए हैं। तो आप उसमें देख सकते हैं कि इसमें किस किस जो आपकी ब्रांच हैं एलिजिबल हैं। एक तो हमारे मैकेनिकल के छात्र छात्राएं एलिजिबल हैं, इलेक्ट्रिकल के छात्र छात्राएं एलिजिबल हैं। इसके अलावा जैसे मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इसके अलावा टेली कम्युनिकेशन एंड इंस्ट्रूमेंटेशन, तो इस तरीके की जो ब्रांचेस हैं, इससे मिलती जुलती भी कुछ ब्रांचेस होती हैं। जैसे मैकेनिकल के साथ ऑटोमोबाइल वाले भी आपके एलिजिबल हैं, इलेक्ट्रिकल के साथ इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स करके जो ब्रांचेस होती हैं या इंस्ट्रूमेंटेशन से संबंधित, तो ये लिस्ट आपको आगे दी हुई है, उसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, तो आप एलिजिबल हैं कि नहीं हैं। इसके अलावा कुछ वैकेंसी ऐसी हैं जो जैसे डेटा एंट्री ऑपरेटर की हैं, तो वो मान लीजिए वो इंटर पास मांगते हैं, तो हमारे जो अन्य छात्र छात्राएँ हैं डिप्लोमा के, जैसे कि मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट या सेक्रेटेरिएट प्रैक्टिस, इस तरह के जो डिप्लोमा किए हैं तो वो उसमें अप्लाई कर सकते हैं यदि उनकी इच्छा हो तो। इसके अलावा और भी वैकेंसी हैं जो दूसरे छात्र छात्राओं के लिए हैं, तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये देखिए सारा इसमें क्वालिफिकेशन आपका दिया है, क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया है। जैसे technician अपरेंटिस मैकेनिकल की बात करें तो तीन साल का आपका डिप्लोमा होना चाहिए फुल टाइम मैकेनिकल इंजीनियरिंग में और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में। और जो आईटीआई से करके आए हैं डायरेक्ट सेकेंड ईयर में तो वो भी एलिजिबल हैं, उनके लिए टू इयर्स का चल जाएगा, तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। इसी तरह से technician अपरेंटिस यदि इलेक्ट्रिकल की बात करें तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए फुल टाइम, या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, तो ये भी आपकी मान्य है। इसके अलावा जब हम बात कर लेते हैं थर्ड नंबर पे जो technician अपरेंटिस हैं आपका टेली कम्युनिकेशन एंड इंस्ट्रूमेंटेशन में, इसमें भी तीन साल का फुल टाइम डिप्लोमा होना चाहिए। ये देखिए इतनी सारी ब्रांचेस दी हैं, इनसे मिलती जुलती सब आप एलिजिबल हैं। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में किसी ने किया है, या instrumentation and control process control engineering, instrumentation and control engineering, electronics and radio communication engineering, electronics and tele communication engineering, electronics and communication engineering. तो ये इस तरीके की जो ब्रांचेस हैं इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित, वो सभी जो हमारे छात्र छात्राएँ हैं वो इसके लिए एलिजिबल हैं। तो इसको आप देख लीजिए, जो भी छात्र छात्राएं हैं वो इसमें ज़रूर अप्लाई करें। और इसके अलावा जो मैं आपसे बात कर रहा था ये ट्रेड अप्रेंटिस की जैसे बात कर रहे हैं तो ये ग्रेजुएशन वालों के लिए हैं। यदि कोई आपके परिचित में ग्रेजुएशन का स्टूडेंट हो तो आप उसको बता सकते हैं। जैसे ये अकाउंटेंट के लिए है, ट्रेड अप्रेंटिस के नाम पर है, तो इसमें ग्रेजुएशन जैसे कॉमर्स से यदि किसी ने किया है तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अभी इसकी मैं जो बात कर रहा था डेटा एंट्री ऑपरेटर, ये फ्रेशर अप्रेंटिस के लिए ट्वेल्थ पास मिनिमम मांगता है, ग्रेजुएशन से कम होना चाहिए। तो ये इसमें भी डिप्लोमा होल्डर जो हमारे, जैसा मैंने आपसे बताया कि मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट या इस तरीके की जो ब्रांच के स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अप्लाई करके देख लीजिए, यदि आपका अप्लाई हो जाए, एलिजिबिलिटी आपकी रहती है तो आप उसमें अप्लाई कर दीजिए और आपको मौका मिल रहा है IOCL में काम करने का, तो ये आपके लिए बहुत बड़ी बात है। इस तरह से आप इसमें भी देख लीजिए, अगर आप ना एलिजिबल हो तो कोई आपके परिचित में यदि एलिजिबल हो तो आप उसको भी ये चीज़ें बता सकते हैं। अब इसमें कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें मैं आपसे बता देता हूँ। इसमें एज का जो क्राइटेरिया है वो 18 साल से 24 साल होना चाहिए, यानी मिनिमम 18 साल होना चाहिए और मैक्सिमम 24 साल। और जो कट ऑफ डेट है जो आपकी मानी जाएगी वो 1 अक्टूबर 2021 को मानी जाएगी, वहाँ से आप अपना निकाल लीजिए। 24 साल से अधिक नहीं होना चाहिए, 18 साल से कम नहीं होना चाहिए। इसमें ड्यूरेशन बता देते हैं कि अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की जो ड्यूरेशन है यानी अवधि है वो कितनी है। तो technician अपरेंटिस जो मैंने अभी आपसे बात किया, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और जो इंस्ट्रूमेंटेशन इस तरीके की ब्रांचेस थी उन सभी के लिए एक साल की है। ट्रेड अप्रेंटिस की बात कर लेते हैं तो वो भी एक साल की है। Data entry operator and domestic data entry operator है उनके लिए पंद्रह माह की, यानी एक साल तीन माह की होगी। तो इस तरह से है। बात अब आती है स्टाइपेंड की, तो स्टाइपेंड गवर्नमेंट के जो नियम है इस समय जो भी स्टाइपेंड यदि रिवाइज हुआ होगा तो उसके अनुसार आपको मिलेगा, उसमें कोई चिंता करने की आपको बात नहीं है। बाकी चीज़ें कंसेशंस एंड रिलैक्सेशंस एज वगैरह में किसको दिया जाएगा, दूर पास का ये सब चीज़ें हैं, ये सब दिए हैं, तो इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा।
सिलेक्शन मेथडोलॉजी की हम बात कर लेते हैं कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, कैसे सिलेक्शन होगा। तो technician अपरेंटिस हम बात करेंगे डिप्लोमा होल्डर्स के लिए, तो इसमें आपसे रिटन टेस्ट होगा, उसमें 100 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। 75 आपकी ब्रांच से संबंधित होंगे, जैसे मैकेनिकल का कोई छात्र छात्रा है तो वो 75 क्वेश्चन मैकेनिकल से संबंधित होंगे, इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स का है तो उनकी ब्रांच से संबंधित 75 क्वेश्चन होंगे उनके। और बाकी बचे जो 25 क्वेश्चन है उसमें जनरल एप्टीट्यूड और रीजनिंग हो गया, जनरल इंग्लिश हो गया, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड या जनरल नॉलेज इत्यादि, ये सब चीज़ें पूछी जाएंगी। तो ये भी आज के समय में बहुत ज़रूरी है, तो इनकी भी आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए। और तो इस तरह से 100 आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आएंगे और उसके आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो ये आपका जो अवधि होगी रिटन टेस्ट की, वो आपको 100 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और 120 मिनट का टाइम रहेगा। 120 मिनट्स का मतलब हो गया 2 आवर्स, यानी कि 2 घंटे। तो 2 घंटे में आपको आपके 100 प्रश्न हल करने होंगे, उत्तर देना होगा। और इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया जाएगा, तो हिंदी या इंग्लिश दोनों में से आप जो चाहें वो कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये चीज़ होने के बाद फिर आपका जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ, बाकी चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा, मैं डॉक्यूमेंट आपको शेयर कर दूंगा। ये आपकी वेबसाइट है, इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको ये यूट्यूब चैनल का डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें मैं शेयर कर दूंगा। P L A P P S dot Indian oil dot in, इसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है इस वेबसाइट में जा करके। तो इसमें आप करिएगा, ये जो पाइपलाइन की डिवीज़न है इंडियन ऑयल की, IOCL की, उसमें आपको ये अप्लाई करना है ऑनलाइन। तो ये आपकी वेबसाइट, इसको आप ध्यान से नोट कर लीजिए और चाहे तो आपको मैं लिंक दे दूंगा तो आप उससे भी सीधे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हो गया। बस एक चीज़ आपको जनरल कंडीशंस इसमें सारी दी हैं, जो जो कंडीशंस की अभी हमने बात किया था। एक जो महत्वपूर्ण बात है वो मैं आपको बता देता हूँ कि अप्लाई करने से पहले कुछ आपके रिक्वायरमेंट होना चाहिए। देखिए ये चीज़ मैं बात करूँगा आपसे, बड़ी महत्वपूर्ण है, requirement before filling online application form. तो इसमें वही जब आप अप्लाई करेंगे फॉर्म के लिए, रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो वो एक जो होता है BOAT, यानी कि regional board of apprenticeship training board होते हैं, जैसे कानपुर में है यहाँ, तो वहाँ पर ऑनलाइन आपका उसमें रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें मांगेगा आपसे जब आप technician अपरेंटिस के लिए अप्लाई करेंगे, रजिस्टर कराएंगे स्वयं को। या फिर एक जो हो तो NATS, आपने पोर्टल नाम सुना होगा, नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम एक चलती है NATS, ये आपका इंडियन गवर्नमेंट का या सेंट्रल गवर्नमेंट का ये पोर्टल है, तो उस पर आपने रजिस्ट्रेशन करा रखा होगा। यदि नहीं कराया है तो आप उन पर रजिस्ट्रेशन ज़रूर करा लीजिए, क्योंकि वो रजिस्ट्रेशन संख्या उसमें रजिस्ट्रेशन के दौरान जब आप अभी करेंगे IOCL में तो वो उसमें ज़रूर मांगेगा अप्रेंटिसशिप के लिए स्पेशली, तो वो ज़रूर उसमें करा लीजिए। वो हमेशा के लिए है, किसी भी डिपार्टमेंट में आप अप्रेंटिसशिप के लिए यदि अप्लाई करेंगे तो वो नंबर आपसे ज़रूर मांगेगा। तो इसलिए board of apprenticeship training BOAT या फिर आपका NATS में रजिस्ट्रेशन ज़रूर होना चाहिए और उसको रजिस्ट्रेशन करने करवाने के पश्चात उसको संभाल करके आप अपने उसमें रख लीजिए, ताकि जब भी उसकी ज़रूरत पड़े तो आप उसको यूज कर सकें।
तो ये थी आज की ये सब चीज़ें महत्वपूर्ण जानकारी। पूरा फॉर्म आपका खुल के आ जाएगा। मैं अभी बता देता हूँ फॉर्म किस तरह से खुलता है, क्या-क्या चीज़ें भरने रहेंगी, आपको फ़ोटो साइन भी आपको अपलोड करना है। मुख्य बात जो आपकी है वो मोबाइल नंबर और आपका ईमेल आईडी है वो एक्टिव होना चाहिए और अगले एक साल तक बिल्कुल एक्टिव बने रहे। मैं तो कहता हूँ हमेशा एक्टिव रहना चाहिए, क्योंकि यही आप चीज़ें आगे अभी आप अप्लाई कर रहे हैं जहाँ जहाँ भी, तो वो आते रहते हैं आपके उसमें मेल पर या ईमेल फ़ोन पर, तो वो हमेशा आपको एक्टिव रखना चाहिए। मैं आपसे यही बोलूँगा। तो ये चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं, इन सबको आप ध्यान दे लीजिए। जो दो भी पार्ट हैं आपके रजिस्ट्रेशन के, पार्ट वन पार्ट टू, उनको बढ़िया सिस्टमेटिक तरीके से आप कंप्लीट करिए। अपना जो एक्टिव आपका ईमेल आईडी है और जो मोबाइल नंबर है वो दीजिए, क्योंकि उसमें ओटीपी भी आएगा तो आपको उसमें वेरीफाई भी करना पड़ेगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपका ये भी आपको मांगेगा, तो आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई या संस्था के प्रिंसिपल से अपनी मार्कशीट को वेरीफाई कराने के लिए मांगते हैं तो वो आपको जमा करने पड़ेंगे। तो इस तरह से ये सारे के सारे मैंने आपको पूरा बताए हैं। ये आपका दिया है कि किस किस स्टेट में कितनी वैकेंसीज हैं और किस किस ब्रांच के लिए हैं, तो ये सारा आप आराम से पढ़ लीजिएगा। ये इस डॉक्यूमेंट को मैं आपका शेयर कर दूंगा। जो टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल को आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, जिससे सभी तरह के डॉक्यूमेंट्स आपको समय पर जानकारियाँ महत्वपूर्ण मिलती रहें। डेट का मैंने आपसे बता दिया कि आपका पाँच अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है ऑनलाइन आपका एप्लीकेशन, आप अप्लाई कर सकते हैं और पच्चीस अक्टूबर लास्ट डेट है, तो पच्चीस अक्टूबर के पहले पहले ही आप अप्लाई कर लीजिए। और जो रिटन टेस्ट की जो आपकी परीक्षा है, जो लिखित परीक्षा आपकी होनी है, वो टेंटेटिव मतलब दिया है, हो सकता है इसमें कोई चेंज हो। अभी इक्कीस नवंबर मानी गई है कि इक्कीस नवंबर को आपकी परीक्षा होगी, तो समय से आप इस परीक्षा को में सम्मिलित हो जाइए और इसको मान के चलिए कि इक्कीस नवंबर को होगी, लेकिन ये कुछ चेंज भी हो सकता है, आगे पीछे हो जाए तो वो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे या आपको ईमेल या फिर मोबाइल के माध्यम से। तो ये थे आज का महत्वपूर्ण वीडियो। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, फॉर्म किस तरह से खुलेगा जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो उसको भी आप लोग देख लीजिए एक बार। ये जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जो वेबसाइट का मैंने अभी नाम बताया था जहां अप्लाई करना है, पाइपलाइन डिवीजन है। तो इसमें ये देखिए, ये है आपका P L A P P S dot Indian oil dot in. तो इसमें जैसे ही लिंक भी मैं शेयर कर दूंगा, तो आप इसको जैसे ही खोलेंगे तो ये एक्टिव ओपनिंग्स देखिए ये करके लिख के आ रहा है और इसमें लिखा है engagement of apprentices under the apprentice act nineteen sixty one Indian Oil Corporation Limited में ये पूरा लिखा है। तो क्या करना है आपको, इस पर क्लिक कर देना है। तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं, ये हमने क्लिक किया, ये देखिए क्लिक किया आप तो ये देखिए ये आ रहा है, सारा चीज़ इसमें लिखी हुई है। वही डेट की जो मैंने बात किया था सारी डेट लिखी है, पाँच अक्टूबर से शुरू हो गया, लास्ट डेट पच्चीस अक्टूबर है। आपका ये सारी चीज़ें दिया है। एग्जाम की डेट टेंटेटिव आपका दिया है इक्कीस नवंबर, जो मैं आपसे बता चुका हूँ। यहाँ पे देखिए आप फर्स्ट टाइम आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो रजिस्टर, रजिस्टर नाउ पे आपको क्लिक कर देना है। तो हम क्लिक कर देते हैं, तो रजिस्टर नाउ पे हमने क्लिक किया।
ये देखिए खुल गया। अब इसमें पूछेगा रीजन कौन सा है, तो रीजन आप भर दीजिए जिस भी रीजन में आप जाना चाहते हैं। उसके बाद आपका ट्रेड अप्लाइड फॉर, जो ट्रेड है आपकी वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो एक एक करके qualification, status, nature of course क्या है, फुल टाइम पार्ट टाइम, ये सारा चीज़ पूछेगा। पास्ट कर लिया, फिर ये कंप्लीशन ऑफ कोर्स का ईयर क्या है, इस तरीके की डेट सब पूछेगा। सब ये पूछते जाइए, यस नो यस, जो भी आपका है सारा आप करते जाइए, जो जो डिग्री आपके पास है। तो ये अब सब आपको first name, middle name, last name, अपना डेट ऑफ बर्थ, कैटेगरी, आपका ईमेल आईडी, पासवर्ड बना लेना है। फिर ये डाल के फिर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है आई सर्टिफाई। यहाँ पर इस बॉक्स को चेक कर लेना है और यहाँ पर आपका जो ये रजिस्टर लिखा हुआ है ये एक्टिव हो जाएगा। इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका पार्ट वन रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसमें क्या होगा, आपको जो वेरीफाई करने के लिए वेरीफाई मोबाइल, जब मोबाइल नंबर आप डालेंगे तो वेरीफाई मोबाइल नंबर ज़रूर कर लीजिए और ईमेल को वेरीफाई करने के लिए वेरीफाई ईमेल ज़रूर कर लीजिए। तो ओटीपी आएगा उसमें या लिंक आएगी तो उससे आप लोग उसको एक्टिवेट कर लीजिए तो या वेरीफाई कर लीजिए। तो इस तरह से ये पार्ट वन कंप्लीट हो जाएगा। तो फिर पार्ट टू आपका आएगा। पार्ट टू में हो सकता है आपसे फ़ोटो या सिग्नेचर वगैरह अपलोड करने को कहेगा, जो प्रोसेस है वो आप उसमें कंप्लीट कर लीजिए। तो इससे आपका पूरा फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसमें अप्लाई ज़रूर करिए, इससे आपको सीखने का मिलेगा कि अप्रेंटिसशिप के लिए किस तरह से अप्लाई करते हैं, जॉब के लिए भी ऑनलाइन किस तरह से अप्लाई करते हैं। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता देता हूं कि इसमें पैसे भले ही आपको अप्रेंटिसशिप के नाम पर कम मिलें, लेकिन आपको जो इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन में सीखने का, काम करने का जो मौका मिलेगा वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा और आगे के वर्षों में आपके बहुत काम आने वाला है। तो इसमें ज़रूर अप्लाई करिए यदि आप एलिजिबल हैं, इस मौके को आप मत चूकिए। इसी बहाने आपकी तैयारी भी होती रहेगी। IOCL में आप जब एग्जाम देंगे, सौ क्वेश्चन आएंगे दो घंटे में, तो आपका क्या उसमें परफॉर्मेंस रहता है तो आपको अपनी तैयारी का भी पता चलेगा। तो बच्चों इसमें ज़रूर प्रतिभाग कीजिए और इसमें आप अप्रेंटिस करने का मौका मिल रहा है इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन में, तो उसको ज़रूर करिए। तो यही मेरा आज का वीडियो था। आप सभी को मेरी शुभकामनाएं हैं, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं आज के वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। Thank you very much. आपका दिन शुभ हो।